नमस्कार छात्रों, आप सभी का पुनः मेरे चैनल पर स्वागत है, अभिनंदन है। छात्रों, पिछले लेक्चर में हमने IoT के इतिहास और विकास पर विस्तार से पढ़ा था। मुझे उम्मीद है कि आपने पिछले लेक्चर को अच्छे से पढ़ लिया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। आज के वीडियो में हम IoT के Architecture के बारे में डायग्राम के साथ विस्तार से समझेंगे। Internet of Things का Architecture मुख्यतः चार Layers में विभाजित किया जा सकता है। ये Layers हैं perception layer, network layer, processing layer और एप्लीकेशन लेयर। प्रत्येक लेयर का अपना विशिष्ट कार्य और महत्व है। छात्रों, आप इन Layers को इस डायग्राम में देख सकते हैं कि कौन सी लेयर किस स्थान पर होती है और किस लेयर में कौन-कौन से डिवाइस कनेक्ट होते हैं और उनका क्या कार्य होता है। छात्रों, अब हम इन चारों Layers को एक-एक करके उनके कार्यक्षेत्र, उपकरणों और उदाहरणों के साथ विस्तार से समझते हैं। पहली लेयर है परसेप्शन लेयर। इस लेयर का कार्यक्षेत्र, यह लेयर IoT सिस्टम का सबसे निचला स्तर है और भौतिक वस्तुओं से डेटा एकत्रित करती है। इस लेयर में उपयोग होने वाले उपकरण, इसमें सेंसर और एक्चुएटर्स शामिल होते हैं जो पर्यावरणीय डेटा जैसे तापमान, प्रकाश, ध्वनि, गति आदि को मापते हैं और परिवर्तनों का पता लगाते हैं। इस लेयर के उदाहरण तापमान sensor, humidity sensor, RFID tag, infrared sensor. दूसरी लेयर है नेटवर्क लेयर। नेटवर्क लेयर का कार्यक्षेत्र, यह लेयर परसेप्शन लेयर से एकत्रित डेटा को सुरक्षित और विश्वसनीय तरीके से ट्रांसमिट करती है। नेटवर्क लेयर में उपयोग होने वाले प्रोटोकॉल्स, डेटा ट्रांसमिशन के लिए विभिन्न नेटवर्क प्रोटोकॉल्स का उपयोग किया जाता है, जैसे वाईफाई, ब्लूटूथ, जिगबी, चार जी, पाँच जी, लोरावन। नेटवर्क लेयर के उदाहरण गेटवे, राउटर्स, डेटा एग्रीगेटर्स। तीसरी लेयर प्रोसेसिंग लेयर। इस लेयर का कार्यक्षेत्र, इस लेयर में डेटा को प्रोसेस और एनालाइज किया जाता है। यह लेयर सेंट्रलाइज्ड सिस्टम या क्लाउड में स्थित हो सकती है। प्रोसेसिंग लेयर में उपयोग होने वाली technology cloud computing, big data analytics, machine learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग। इस लेयर के उदाहरण हैं data centre, server, cloud platform जैसे AWS, Azure, Google Cloud. चौथी और आखिरी लेयर एप्लीकेशन लेयर होती है।
इस लेयर के कार्यक्षेत्र। यह लेयर उपयोगकर्ताओं को विभिन्न सेवाओं और एप्लीकेशन के रूप में डेटा प्रोसेसिंग के परिणाम प्रदान करती है। इस लेयर के उदाहरण हैं smart home application, health care monitoring system, औद्योगिक ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर, कृषि प्रबंधन सिस्टम। एप्लीकेशन लेयर से मिलने वाली सुविधाएं dashboard, mobile apps, web application. छात्रों, इन चार लेयर से हम IoT के Architecture की प्रत्येक लेयर को उनके कार्यक्षेत्र, उपकरणों, टेक्नोलॉजी और उदाहरणों से आसानी से समझ सकते हैं। अब हम IoT Architecture के महत्वपूर्ण घटक यानी कंपोनेंट के बारे में समझते हैं। IoT के चार मुख्य घटक होते हैं। इन चारों घटकों को एक एक करके समझते हैं। पहला कंपोनेंट सेंसर और एक्चुएटर्स है। ये IoT सिस्टम की नींव हैं जो पर्यावरण से डेटा संग्रहित करते हैं और आवश्यकतानुसार कार्रवाई करते हैं। दूसरा कंपोनेंट है कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी यह सुनिश्चित करती है कि डेटा सेंसर से प्रोसेसिंग लेयर तक सुरक्षित और कुशल तरीके से पहुंचे। तीसरा कंपोनेंट है डेटा प्रोसेसिंग। डेटा प्रोसेसिंग में एकत्रित डेटा को प्रोसेस और एनालाइज किया जाता है ताकि उपयोगी जानकारी निकाली जा सके। चौथा कंपोनेंट है यूजर इंटरफेस। यूजर इंटरफेस में उपयोगकर्ता इंफॉर्मेशन को देख और इंटरैक्ट कर सकते हैं, जिससे वे बेहतर निर्णय ले सकें। छात्रों, इन components के माध्यम से IoT में डेटा की प्रोसेसिंग और एनालाइजिंग कर एक बड़े डेटाबेस से उपयोगी जानकारी निकाली जाती है। और अंत में हम IoT Architecture के महत्व के बारे में समझते हैं। पहला महत्व, real time data processing. IoT architecture real time data processing और एनालिटिक्स को सक्षम बनाता है। दूसरा महत्व, स्केलेबिलिटी। यह सिस्टम को बड़े पैमाने पर डेटा और डिवाइस हैंडल करने की क्षमता प्रदान करता है। तीसरा महत्व, इंटरऑपरेबिलिटी। विभिन्न डिवाइस और प्लेटफार्मों के बीच समन्वय और संगतता सुनिश्चित करता है। चौथा महत्व है सुरक्षा। डेटा की सुरक्षा और प्राइवेसी को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण सुरक्षा प्रोटोकॉल्स और उपायों को लागू करता है। छात्रों, इस तरह से IoT Architecture को सही तरीके से डिजाइन और इंप्लीमेंट करने से विभिन्न उद्योगों में अद्वितीय और कुशल समाधान प्राप्त किए जा सकते हैं, जिससे कार्यक्षमता और उत्पादकता में वृद्धि होती है।
छात्रों, हमारा आज का लेक्चर यहीं समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने इस वीडियो को ध्यान से पढ़ा और सुना होगा, और यदि कोई डाउट हो तो कमेंट्स करके पूछ लेना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।